आज के इस video में यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपके चेहरे पर या बॉडी पर कहीं पर भी अनचाहे मस्से और तिल है तो उनको आप 10 से 12 दिनों में आसानी से गायब कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। यहाँ पर मैं जो आपको तरीका बताऊंगा मस्से और तिल गायब करने के, वो मैं आपको दो तरीके बताऊंगा। जो पहला तरीका होगा वो शायद हर किसी के जो स्किन होती है उन पे सूट नहीं होगा, तो आप दूसरा तरीका भी यहाँ पर ट्राई कर सकते हैं। दोनों ही तरीके बेहद अच्छे हैं, बेहद नायाब तरीके हैं। तो आइए इस video को स्टार्ट करते हैं और इस video को लाइक और शेयर किए बिना मत जाए। तो सबसे पहला जो तरीका हो, होगा वो होगा आप एक लगभग छोटा सा pyas ले लीजिए और pyas की आपको यहाँ पर चटनी बना लेनी है। तो लगभग आपको एक चम्मच जितनी ये जो pyas की जो चटनी है आप यहाँ देख सकते हैं, हमने पहले से ही तैयार कर ली है। इसमें सिर्फ आपको एक ही चीज़ का यूज़ करना होगा। आपको लगभग इसमें दो चुटकी जितना ये जो नमक है वो आप इसमें ऐड कर दीजिए। आपको यहाँ सिर्फ एक से दो चुटकी जितना नमक ही ऐड करना है और इन दोनों को अच्छे से आप मिक्स कर लीजिए। अब ये जो तरीका है, ये जो नुस्खा है वो आप दिन में कभी भी जब भी आपके पास 10 से 15 मिनट का जो टाइम है तब आप इसका यूज़ कर सकते हैं। इसको लगाने के लिए बिल्कुल आसान तरीका है। इस तरह से उंगलियों में लेके आप जहाँ पर भी तिल और मस्से है वहाँ पर आप इस तरह से लगभग दो से तीन मिनट तक हल्के हाथों से आप इस तरह से रब करते रहिए। उसके बाद इसको लगभग दो से तीन मिनट तक यूँ ही छोड़ दीजिए और उसके बाद आपको इसको वॉश कर लेना है। तो ये जो तरीका है वो आपको डेली फॉलो करना है। लगभग आठ से दस दिन आप अगर इसका यूज़ करेंगे तो जहाँ पर भी anchahe til और masse हो गए वो आसानी से निकल जाएंगे। बिल्कुल आपको पता ही नहीं लगेगा कि इस जगह पर तिल और मस्सा था। तो ये तो हो गया पहला तरीका। इनसे अगर आपको थोड़ी बहुत ही इस चेहरे पर भी कहीं पर भी आप इसका यूज़ करते हैं और थोड़ी बहुत भी अगर जलन वगैरह कुछ होती है तो आप ये तरीका एक ही बार यूज़ करें और दूसरी बार यूज़ ना करें। उसके लिए मैं आपको चलिए दूसरा तरीका बता देता हूँ। इस तरीके में आपको एक banana ले लेना है जो कि मार्केट में आपको आसानी से मिल जाएगा और यहाँ पर हमको इसका ये जो छिलका है इसका आपको यहाँ पर यूज़ करना है। तो दोस्तों ऐसे भी छिलका तो हम ऐसे ही फेंक देते हैं, कुछ काम का नहीं रहता। तो आप यहाँ पर ये जो छिलका है इसका आपको यहाँ पर यूज़ करना है और इसमें आपको लगभग चाहिए होगा विनेगर। तो मैं आपसे कहूँगा कि अगर आपको एप्पल साइडर विनेगर जो मिलता है बाज़ार में उसका ही यूज़ कीजिए। तो यहाँ पर हम लगभग थोड़ा सा विनेगर का यूज़ करेंगे, लगभग एक चम्मच जितना। आपको यहाँ पर ये जो विनेगर है वो यहाँ ले लेना है।
ये नुस्खा भी आप दिन में कभी भी ट्राई कर सकते हैं। अच्छा, इतना हमने कर लिया। फिर आपको क्या करना है, जो केले का छिलका है वो आपको इसमें इस तरह से डीप कर देना है। डीप करते जाना है और लगभग आपको जहाँ पर भी तिल मस्से है वहाँ पर हल्के हाथों से इस तरह से आप इसको अप्लाई करते रहिए। इस तरह से आपको दो से तीन मिनट तक बिल्कुल हल्के हाथों से जहाँ पर भी तिल और मस्से है वहाँ पर आप इसको इस तरह से रब करते रहिए। ये देखिए, अच्छी तरह से आपको इस तरह से कर देना है। और दोस्तों इसको लगभग आप दो से तीन मिनट जब केले के छिलके की मदद से जब रब कर लेंगे तो आपको लगभग 30 से 35 मिनट तक इसको यूं ही छोड़ देना है, ताकि अच्छी तरह से आपकी स्किन है जो वो इसको ऑब्जर्व कर ले और अच्छी तरह से सूख जाए। उसके बाद लगभग से आप बिल्कुल ठंडे पानी से इस हिस्से को जहाँ पर भी आपने तरीका आजमाया होगा उस हिस्से को आप अच्छी तरह से वॉश कर लीजिए। कुछ ही दिनों के इस्तेमाल से आप देखेंगे कि आपके चेहरे पर जो तिल और मस्से थे, पूरी बॉडी में आप कहीं पर भी तिल और मस्से हैं तो आसानी से निकल जाएंगे। तो मेरा ये दोनों तरीके आपको कैसे लगे, कौन सा बेहद पसंद आया, कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करें। मैं मिलता हूँ किसी ऐसे ही नए नुस्खे के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।